ये साल मैं अपने बालों को ऐसा ब्रेक दे रही हूँ, कोई रिबॉंडिंग या कलर नहीं कर रही हूँ, सिर्फ हेर स्पा करा रही हूँ तो एहमद सर ने मुझे इस बार हाइडरा स्पा रेकमेंड किया इसमें सबसे पहला स्टेप होता है, जेल शैंपू लगाके अच्छे से बालों को और स्काल्प को क्लीन करने का ये स्पा उन लोगों के लिए जिनको डैंडरा होता है या फिर बहुत जादा फ्रिजी हैर होते है उसके बाद बारी आई स्काल्प को नरिश करने की इस तो मेरे स्काल्प की रूट्स को अच्छे से नरिश करने के लिए इसमें वाइटमिन सी इस स्प्रे से इंफ्यूस किया गया अंदर इसके बाद इस कोम से दी गई लाइट थेरपी तो इसके अंदर से ऐसी red light निकलती है और इससे आपका scalp बहुत clean और exfoliate हो जाता है and it also boosts hair growth let's see in the long run इसका कोई फायदा होता है या नहीं होता है अभी तो मैं बता नहीं सकती उसके बाद बारी आती है मास्की अच्छे से पूरी lens पे लगा दिया गया और उसके बाद अच्छे से steam कर लिया मेरे पूरे head को now this is what the final results look like एक spa के बाद मुझे काफी अच्छा difference लगा एक दम drastic नहीं बट पहले से बाल काफी smooth और scalp condition लग रहा था और ऐसे ही different hair spa के reviews आपके लिए लाती रहोंगी follow for more, bye!